कि अलो वार वैस वैल्कूम टॉट शॉक्सक्ट इड़ाप तो अज निफ्टी और बैंक निफ्टी में यह पर आपको काफी एच्छी momentum देखने को मिली है बैंक निफ्टी की बात करें तो यहां पर आपको को आपर की तरफ मॉमेंटम करना है तो वो तुरंत ही यहाँ पर डब्यू पैटर्ण या फिर थोड़े से कंसॉलिडिशन के बाद वो आपर की तरफ मॉमेंटम फिर से शुरू कर देगा तो जो लोग भी यहाँ पर शॉट अम के लिए कुछ ट्रेड यहाँ पर फाइंड करन होता तब तब के लिए मार्केट यहाँ पर बुलिस मॉमेंटम करता रहेगा और जिसकी से ने भी यहाँ पर निफ्टी और बैंक निफ्टी में जो हमने स्टाटरजी दी थी उसके सबसे निफ्टी में जो हमारा पहला लेवल है वो यहाँ पर आ चुका है तो जो लोग भी रिस capacity के सबसे इसमें trade करना चाहते हैं तब आप यहाँ पर one lot के साथ जा सकते हैं या फिर एक option भी यहाँ पर इंदमनी का buy कर सकते हैं next month का next month की expiry buy करने से आपको यहाँ पर काफी चाप premium देखने को मेलेगा momentum जो है continue रहती है और अगर आपको यहाँ पर दूसरी और यहाँ इस तो आप यहाँ पर प्लान कर सकते हैं तो !' Bank NFT में हमारी condition अभी match नहीं हुए क्योंकि Bank NFT काफी अचा momentum कर चुका है जिसके कारण वो अभी higher momentum में है और अगर यहाँ पर हमारी condition match होती है कहीं पर तब हम यहाँ पर trade plan करेंगे तो चलिए हम यहाँ पर intraday stocks के बारे में बात करते हैं सबसे पहले अगर stock की बात करें तो यहाँ पर Tata chemical आता है Tata chemical में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आज यहाँ पर gap down के साथ काफी अचा momentum देखने को मिला है तो अगर यहाँ पर कल 880 के नीचे यहाँ पर momentum आपको देखने को मिलते है तब आप यहाँ पर काफी अचा intraday में profit कमा सकते हैं अगर next stock की बात करें तो यहाँ पर ITC आता है तो ITC में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर break किया है तो इसमें भी आपको काफी अचा intraday momentum देखने को मिल सकता है आपका SL यहाँ पर 1-2 रूपी कर रहेगा अगर यहाँ पर next stock की बात करें तो यहाँ पर बाटा इंडिया आता है तो बाटा इंडिया में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर काफी अचा स्विंग आई के बाद मार्केट ने यहाँ पर लगाया है और अभी यह lower low की condition में यहाँ पर चल रहा है तो कल यहाँ पर 1145 के नीचे अगर momentum देखने को मिलते हैं तब आप यहाँ पर काफी अचा intraday momentum capture कर सकते हैं अगर next stock की बात करें तो यहाँ पर axis bank में भी आप देख सकते हैं यहाँ पर प्राइस यहाँ पर देखने को मिल रही है तो अगर यहाँ पर कल momentum देखने को मिलती है तब आप यहाँ पर काफी अचा return कमा सकते हैं अगर next stock की बात करें तो यहाँ पर बंतन बैंक आता है तो power grind में भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पिछला swing low यहाँ पर break किया है और उसके बाद यहाँ पर काफी अच्छी प्राइस एक्शन लेवल पर यह खड़ा है तो अगर यहाँ पर 184 के नीचे अगर momentum देखने को मिलती है तब आप यहाँ पर इंटर डे करके काफी momentum capture कर सकते हैं अगर नेक्स टॉक की बात करते हैं तो यहाँ पर काफी अच्छी मोमेंटम देखने को मिले थी और उसके बाद यहाँ पर अभी यह काफी अच्छी प्राइस एक्शन लेवल पर खड़ा है तो अगर अगर यहाँ पर बैंक निफ्टे में मोमेंटम नीचे की दीन की तरफ हो रही होगी तो यहाँ पर काफी अच्छा है तो यहाँ पर काफी हाई चैशन के लिए तो अगर लास्टॉक की बात करें तो यहां पर वेदन तो यह अभी एक सपोर्ट लेवल के आसपास यहां पर खड़ा हुआ है तो यहां पर अगर मॉमेंटम देखने को मिलते हैं तो यह काफी हायर चांसेज है कि यह स्विंग हाई लगाने के लिए आपर की तरफ मॉमेंटम कर स रखता है तो इसमें भी आपको स्विंग क्याप्चर करके काफी अचा राइटन कमा सकते हैं और जिन किसी को भी यहां पर मैंक निफ्टी और निफ्टी में हायर प्रोबिबिलिटी वाला सेट अप चाहिए वह हमें डियम कर सकते हैं